हम फ़ोन का फ्लैशलाइट शुरू करेंगे। यदि हमने ये कागज़ फ्लैश के सामने रखा तो क्या होगा? ये कागज़ प्रकाश को रोकेगा। कागज़ के पीछे जो अंधकार का क्षेत्र दिखाई दे रहा है, उसे ही छाया कहते हैं। कागज़ के स्थान पर यदि ये वस्तुएँ रखें तो क्या होगा? तैयार होने वाली छाया में क्या आपको कोई फ़र्क दिखाई देता है? जब वस्तु प्रकाश या रोशनी को आर-पार जाने से रोक देती है, तब तैयार होने वाला स्याह अर्थात काले रंग का क्षेत्र छाया होता है। जब प्रकाश की किरणें वस्तु के आर-पार या सटक कर नहीं जा पाती हैं, तब वे छाया निर्माण करती हैं। अपारदर्शक वस्तुओं के कारण गहरी छाया निर्माण होती है। अर्धपारदर्शक वस्तुओं के कारण फीकी छाया तैयार होती है, क्योंकि इनमें से थोड़ा प्रकाश आर-पार जाता है। छाया का आकार जिन वस्तुओं से वह बनती है, उन वस्तुओं पर निर्भर होता है। जब कोई वस्तु प्रकाश को रोकती है, तब जो प्रकाश उस वस्तुओं के किनारों से होकर गुजरता है, वही प्रकाश छाया की रूपरेखा तैयार करता है। जब छाया सूर्य प्रकाश में तैयार होती है, तब दिन की लंबाई के अनुसार छाया की स्थान और लंबाई बदलती है। दोपहर के समय छोटी छाया और सुबह और शाम के समय बड़ी छाया तैयार होती है। क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यों होता होगा? सूर्य प्रकाश के समान हम कृत्रिम प्रकाश से भी छाया तैयार कर सकते हैं। इस फ्लैशलाइट को हम प्रकाश स्रोत के रूप में इस्तेमाल करेंगे। उसके सामने अनेक प्रकार की वस्तुएँ रखेंगे। पर्दे पर वस्तु की छाया देखी जा सकती है। क्यों ना आप भी आसपास की वस्तुओं का इस्तेमाल करके इस क्रियाकलाप को करके देखें। रात में क्रिकेट प्रतियोगिता के दौरान हम मैदान पर खिलाड़ियों की अस्पष्ट छायाएँ देख सकते हैं, क्योंकि मैदान पर रोशनी के लिए इस्तेमाल होने वाले फ्लड लाइट के प्रकाश को ये खिलाड़ी जैसे-जैसे मैदान में घूमते हैं वैसे-वैसे रोकने का काम करते हैं। हमारे घर में हम कुछ ऐसी वस्तुओं का उपयोग करते हैं जिससे प्रकाश अंदर आ सकता है और कुछ ऐसी वस्तुओं का भी इस्तेमाल करते हैं जिससे प्रकाश रोका जा सकता है। कमरों में रोशनी के लिए हमारी खिड़कियाँ पारदर्शक कांच से बनती हैं।
हम कुछ खिड़कियों को फ्रॉस्टेड कांच या फिर पर्दों से ढांकते हैं। इस कारण बाहर का दिखाई नहीं देता, लेकिन फिर भी थोड़ा सा प्रकाश आ जाता है। बेडरूम में मोटे पर्दे प्रकाश को रोकते हैं, जिसके कारण जब हम सोना चाहते हैं तब कमरे में अंधेरा कर सकते हैं। जब सूरज साफ आसमान में चमकता है तब हमारे आसपास का परिसर काफ़ी उज्जवल बना जाता है। बादलों से भरे वातावरण में प्रकाश कम होता है। वैसे तो प्रकाश होता है, लेकिन बादल उसे रोकते हैं। यहाँ पर बादल अपारदर्शक पदार्थों के समान कार्य करते हैं। रोशनी के विविध प्रकारों को तैयार करने के लिए पारदर्शक अथवा अपारदर्शक साहित्य से रोशनी के लिए दियों का निर्माण किया जाता है। पारदर्शक दिए हमें तेजस्वी प्रकाश देते हैं और अपारदर्शक दिए सौम्य प्रकाश देते हैं। लैम्पशेड का भी प्रकाश की तीव्रता पर परिणाम होता है। आपने छाया पर आधारित कठपुतली के खेल देखे होंगे। हम कागज, कैंची और प्रकाश की स्रोत की मदद से स्वयं ये खेल तैयार करेंगे। कठपुतली बनाने के लिए हम अपने पसंदीदा कार्टून या पसंदीदा पुस्तकों में से किसी भी पात्र का इस्तेमाल कर सकते हैं। अंधेरे कमरे में ये कठपुतलियाँ मोबाइल के फ्लैशलाइट के सामने इस पद्धति से पकड़िए, जिससे उनकी छाया सामने वाली दीवार पर पड़े। अब कभी कठपुतलियों को दीवार की ओर और कभी फ्लैशलाइट की ओर ले जाएं। आपके निरीक्षण को लिख कर रखिए और दोस्तों के साथ इस बारे में चर्चा भी कीजिए। समय देखने के लिए सूर्य डायल का उपयोग होता है और ये उपकरण भी छाया के सिद्धांत पर काम करता है। क्या आप अपने घर में अपारदर्शक, अर्धपारदर्शक और पारदर्शक वस्तुओं की खोज कर सकते हैं? क्या छाया का वजन होता है? हम ये कागज़ लेंगे। ये हमारा पर्दा है। हम ये छिद्रित कागज़ यहाँ रखेंगे। इस कागज़ पर हम नीले, लाल और हरे जैसे भिन्न रंगों का प्रकाश प्रक्षेपित करेंगे। जब हरा प्रकाश और लाल प्रकाश एकत्रित प्रक्षेपित किया जाता है तब कौन सा रंग दिखाई पड़ता है? ना ही हमें हरी छाया से युक्त लाल रंग दिखाई दे रहा है और ना ही हमें लाल छाया से युक्त हरा रंग दिखाई दे रहा है। ये तो पूर्णतया नया रंग है, पीला रंग। अगर हमने तीसरा रंग मतलब नीला रंग इसमें जोड़ा तो परिणाम स्वरूप रंग फिर से बदल जाएगा। हरी छाया वाला या लाल छाया वाला नीला या पीली छाया वाला नीला, इसके बावजूद हम देख सकते हैं ये रंग सफ़ेद रंग है। न्यूटन ने इस क्षेत्र में काफ़ी महत्वपूर्ण काम किया है, इसीलिए वे मशहूर हैं।
आप भी अलग-अलग रंगों का प्रकाश इस्तेमाल करके ये क्रियाकलाप कीजिए। इस फ्लैशलाइट के क्रियाकलाप की तरह यदि हमने लाल, हरा, नीला रंग समप्रमाण में मिलाया तो क्या होगा? क्या हमें सफ़ेद रंग मिल सकता है? जैसे पानी की लहरें अपने स्रोत से निर्माण होती है, उसी प्रकार प्रकाश की लहरों के बारे में भी सोचा जा सकता है। प्रकाश अंशों में कुछ अंश छोटे तरंग लंबाई के अर्थात वेवलेंथ के होते हैं और कुछ बड़े तरंग लंबाई के अर्थात बड़े वेवलेंथ के होते हैं। एक तरंग लंबाई का अर्थ होता है एक तरंग के ऊपरी तरंग और उसके पीछे वाली तरंग में जो अंतर होता है अर्थात जो दूरी होती है उसे कहते हैं। हर समय जब हम रंगीन वस्तु देखते हैं तब कुछ प्रकाश परावर्तित होता है और कुछ प्रकाश अवशोषित किया जाता है। जो रंग आँखों पर परावर्तित होता है हमें वस्तु उसी रंग की दिखती है। जब किसी व्यक्ति को हरे रंग की वस्तु दिखाई देती है उसका अर्थ होता है कि सिर्फ हरा रंग या हरे रंग की तरंग लंबाई को ही उस वस्तु द्वारा परावर्तित किया गया है। बाकी तरंग लंबाई अर्थात बाकी वेवलेंथ वस्तु द्वारा सोख ली जाती है या अवशोषित की जाती है। हम ये प्लास्टिक की बोतल द्वारा सामान्य रोटर अर्थात घूर्णन तैयार करने वाले हैं। इसके दोनों छोर कटे हुए हैं। छेद बनाने के लिए हम गरम कील का इस्तेमाल करते हैं। साइकिल का स्पोक धुरा का कार्य करता है। अब हम इस कार्डबोर्ड की शीट से एक गोल आकार काटेंगे और उसे विभिन्न रंगों से रंग देंगे। जब ये गोलाकार गति से घूमेंगे तब रंगों के मिश्रण से एक नया रंग दिखाई देने लगेगा। स्लो मोशन की मदद से ये कैसे घूमता है ये हम देख सकते हैं। लेकिन जब ये तीव्र गति से घूमता है तब हमारी आँखें स्वतंत्र रूप से एक-एक रंग पर नज़र नहीं रख पाती, जिससे हमें भिन्न रंग दिखते हैं। एक गिलास लेंगे। हम प्रकाश स्रोत के लिए फ़ोन का सफ़ेद फ्लैशलाइट इस्तेमाल करेंगे। आधा गिलास पानी से भरेंगे। गिलास की दूसरी ओर हमें स्पेक्ट्रम अर्थात वर्णक्रम दिखाई देगा। क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यों होता होगा? सारांश।
छाया गहरे रंग के उस भाग को कहा जाता है जो वस्तुओं द्वारा प्रकाश को रोकने के कारण तैयार होता है। जब प्रकाश की किरणें किसी वस्तु के आर पार नहीं जा पाती, तब छाया निर्माण होती है। हमने विविध क्रियाकलापों के ज़रिए छाया के बारे में अधिक जानकारी ली। सफ़ेद प्रकाश की विविध तरंग लंबाई अर्थात वेवलेंथ होती है, जो विभिन्न रंगों को दर्शाती है। इंटरनेट की सहायता से प्रकाश के स्वरूप के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करें।